हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है, हम सब भी अच्छे हैं। और रात का सात, साढ़े छः, सात बज रहा होगा, टाइम एग्जैक्ट नहीं पता। सॉरी छः नहीं बजा है अभी, छः बजने में पाँच या दस मिनट बचा हुआ है। और अभी अभी जस्ट हम लोग नाश्ता करके फ्री हुए हैं। और जस्ट अभी नाश्ता करके फ्री हुए हैं तो सोची आज ब्लॉगिंग कर लेती हूँ, क्योंकि सुबह से लेके अभी तक की कुछ कुछ छोटी छोटी वीडियो क्लिप बनाई थी। बट फ्रंट में आके आप लोगों के साथ हेलो सलाम वगैरह कुछ नहीं की थी, दुआ सलाम वगैरह तो सोची पहले दुआ सलाम कर लेते हैं। तो आज दिन है जुम्मा और हम लोग शाम में खाए हैं डोसा, जिसकी रेसिपी मैंने वीडियो शूट कर लिया है रेसिपी का। और सुबह हम लोगों ने दिन में से नॉन सादा सिंपल खाया था, बट अभी नॉन वेज बन रहा है, गोश्त बन रहा है, चावल बन रहा है। तो बहुत टाइम से आप लोगों से फ्रंट में आके वीडियो नहीं बनाई थी, क्योंकि भूल जाती हूँ और ठंड इतनी ज़्यादा रहती है, दिन इतना छोटा होता है कि कब ख़त्म हो जाता है टाइम पता ही नहीं चलता है। तो सोची आज फाइनली वीडियो बना ही लेते हैं। तो अभी मैं किचन में हूँ, खाना बना रही हूँ। खाना बनाने में ऑलमोस्ट वन आवर एक घंटा लग ही जाएगा। गोश्त और चावल बनाना है तो चावल तो रेडी हो चुका है, बस गोश्त बचा हुआ है। तो कढ़ाई में बना रही हूँ, इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा भूनने करने में। तो जैसे फ्री होंगी तो आज की जो भी वीडियो वगैरह बनाई है मैंने, डोसा वगैरह बनाया है, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड किया है और भी कुछ चीज़ें तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो लाइक शेयर कर दीजिए और मतलब लाइक शेयर करना मत भूलिए। अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज़ चैनल को या मुझे मोटिवेट कीजिए ताकि और अच्छी अच्छी वीडियो बना सकूँ, क्योंकि अभी न्यू हूँ, बहुत कम वीडियो ही अपलोड कर पाती हूँ, अभी भी अंदर से कंफर्टेबल नहीं हूँ वीडियो को लेके, तो इसलिए आप लोग से हेल्प चाहिए या आप लोग भी सपोर्ट कीजिए। तो बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा, पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा और लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तो आज दिन है जुम्मा, जिस दिन जुम्मा के दिन का वीडियो बनाई थी, जस्ट जुम्मा के बाद, मतलब जुम्मा के बाद जैसे नमाज वमाज पूरा हुआ, फ्राइडे के दिन जैसे नमाज वमाज पूरा हुआ तो मैंने दस्तरखान लगा दिया। दस्तरखान जुम्मा के दिन अक्सर हमारे यहाँ दस्तरखान ज़रूर लगता है, क्योंकि सारे लोग नमाज़ पढ़ के आते हैं और तुरंत खाना खाने बैठ जाते हैं। तो मैं पहले से उनके आने से पहले से ही दस्तरखान तैयार कर देती हूँ। और हमारे यहाँ जुम्मा के दिन सुबह टाइम शुद्ध शाकाहारी सादा सिंपल सा भोज खाना ही रहता है, क्योंकि हम लोग शाम में नॉनवेज खाते हैं जुम्मा के दिन, दिन में हम लोग सादा सिंपल ही खाना खाते हैं। तो यहाँ पे मैंने चावल लगा दिया था, मतलब सबके लिए निकाल दिया था चावल, अब्बा, बाबू, इनाया के अब्बू, माँ, इनाया, सबके लिए लगा दिए थे। और यहाँ पे था हम लोग के खाने में था दाल वगैरह। और यहाँ पे मैं आ गई थी बनाने के लिए मूंग दाल का चिल्ला, जो शादी पार्टी में जो आपको डोसा कह के दिया जाता है, रियल में मूंग दाल का चिल्ला होता है, डोसा नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पे मूंग दाल को धुल कर पीस लिया है, भिंगा के रख दिया था रात में, तो धुल कर पीस लिया है। उसमें मैंने थोड़ा सा मिला दिया है सूजी और हल्दी और नमक, बस इतनी ही चीज़ों को हम इसमें मिला के थोड़ी देर के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी अच्छी तरीके से फूल जाए। सूजी जब अच्छी तरीके से फूल जाएगा तो मतलब वही दस से पंद्रह मिनट तो 10 से 15 मिनट के लिए हम इसको फूलने के लिए रख देंगे। और मैं फिर से बता दूँ कि शादी पार्टी में जो हमें चिल्ला डोसा बोल के दिया जाता है, अक्सर देखना वो मूंग दाल का चिल्ला होता है अक्सर शादी पार्टी वगैरह में। और वो कैसे बनता है वो बताने के लिए मैंने मूंग दाल को जब भिंगाया तो उस टाइम का कोई वीडियो नहीं बना पाया था कि मूंग दाल को भिंगाने का और पीसने का वीडियो, क्योंकि मैं मूंग दाल भिंगा के और पीस के पहले ही रख ली थी, क्योंकि सुबह में हमने नाश्ते में चिल्ला बना के खाया था तो उसका ही मूंग दाल कुछ बना के रख ली थी बचा के कि शाम को मैं नाश्ते में बना के दिखाऊँगी। तो इस तरीके से इसमें सिर्फ हल्दी, नमक, सूजी और मतलब फेंट के रख देना है। कितने मिनट के लिए? दस मिनट के लिए, दस पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम यहाँ पे रेडी कर लेते हैं चटनी, जो उन लोग हम लोग को देते हैं ना, वाइट कलर की चटनी, नारियल की चटनी बोल के, बट रियल में वो नारियल की चटनी नहीं होती है, वो होती है मूंग दाल, मूँगफली की चटनी, मूँगफली या चना दाल बोल लीजिए। उसमें नारियल की मात्रा बहुत कम होती है, लेकिन उसका जो टेस्ट आता है वो हमें लगता है कि नारियल की चटनी है, बट नारियल की नहीं रहती। यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि वो चटनी बनती कैसे है। उसमें आपको वो लेना है सिर्फ हरी मिर्च, लहसुन, मूँगफली और जीरा, नमक, इतनी ही चीज़ों से मूँगफली ये चटनी जो है वो रेडी हो जाती है। बहुत से लोग इसमें नींबू का भी ऐड करते हैं, बट अभी मेरा दवा चल रहा है तो मुझे खट्टी चीज़ें नहीं खानी है, इसलिए मैं नींबू को स्किप कर दी हूँ। बट आप चाहें तो इस चटनी में नींबू का ऐड कर सकते हैं। बस आपको करना क्या है, लहसुन, मिर्ची, मूँगफली और जीरा, तीनों को अच्छी तरीके से भून लेना है। एक ही कढ़ाई में मैंने भून लिया है। ये नाश्ता बनाने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, दस से पंद्रह मिनट लगा था और हमारा नाश्ता रेडी हो चुका था। बट बनाने का आइडिया होना चाहिए, टेक्निक होना चाहिए कि कितनी जल्दी तरीके से हम इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। तो जिस कढ़ाई में मैंने अभी भूना और उसको साइड में रख दिया मिक्सी के जार में ठंडा होने के लिए, तब तक मैं यहाँ पे तैयारी कर लेती हूँ। तैयारी कर लेती हूँ मसाला का, जो चिल्ला, जो डोसा के अंदर हम लोग बैटर देख, डोसा के अंदर जो हम लोग मसाला देखते हैं ना, फिलिंग वगैरह आलू का, वो कैसे रेडी होता है। तो उसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे ऑयल। ऑयल में मैंने डाल दिया है काला वाला सरसों, राई, और उसके बाद मैंने उसमें डाल दिया था मीठा नीम, और उसके बाद ऐड कर देंगे इसमें प्याज। इस तरीके से उसको अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक इसका कलर चेंज होता है और प्याज फ्राई होता है, तब तक हम अपनी चटनी बना लेते हैं। तो एक साथ कई काम करने से आपका नाश्ता भी जल्दी रेडी हो जाएगा। ये है चटनी, इसमें मैं हल्का सा ऐड करूँगी पानी और इसको पीस लूँगी। इसको थोड़ा एक बार और पीसना पड़ेगा मुझे क्योंकि थोड़ा सा मोटा दिख रहा है। और वही मूंगफली जो मैंने अभी चटनी में यूज किया उसमें से थोड़ा सा और बचा के रखा हुआ था, तो उसको हम यहाँ पे ऐड कर देंगे जो हम इसका फिलिंग अंदर बनाएंगे उसके लिए। तो फिलिंग के लिए मैंने यहाँ पे प्याज को फ्राई किया। प्याज उसी फ्राई में मैंने मूंगफली डाल दिया। अलग से मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है कि मूंगफली फ्राई करके निकालो फिर मसाला बनाओ। तो आप इस तरीके से भी अपने काम को ईजी कर सकते हैं और अच्छा सा नाश्ता बना के अपने घर वालों को जल्दी से खिला सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है मिर्ची पाउडर, नमक और हल्दी। उसके अंदर जो फिलिंग बनती है वो सादा सिंपल बनता है, इसलिए मैंने फिलिंग को सादा सिंपल ही बनाया है। यहाँ पे बहुत से लोग चाट मसाला यूज करते हैं, भुना हुआ जीरा मिर्ची यूज करते हैं, तो मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। आप लोग को एकदम इजी रेसिपी मैं हमेशा देने की कोशिश करती हूँ कि घर में जो चीज़ें हैं उससे आप लोग अपना नाश्ता रेडी कर सकें। तो यहाँ पे बॉयल आलू डाल दिया है मैंने और मेरी फीलिंग थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि मैं इसमें से आधी फीलिंग निकाल के रखूँगी, उसका कहाँ यूज करूँगी वो भी आप लोग को बताऊँगी।
तो हमारा यहाँ फिलिंग रेडी हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हरा धनिया। हरा धनिया पत्ती डालने के बाद ये हमारा रेडी हो चुका है फिलिंग। अब हम करेंगे डोसे की तैयारी। तो फाइनली आज हमें डोसा खाने को मिलेगा, वरना आस्था में डोसा खाना बहुत बड़ी बात है मेरे लिए, क्योंकि यहाँ पे कोई आसपास डोसे की दुकान नहीं है। बट हस्बैंड ने नेक्स्ट थर्सडे, हाँ नेक्स्ट गुरुवार को खिलाया था मुझे डोसा, क्योंकि शायद यहाँ डोसा वाला आया था बाहर से, तो उन्होंने मुझे खिलाया था। तो अभी यहाँ पे मैं डोसे की तैयारी कर रही हूँ। मैंने ले लिया है नॉन स्टिक तावा, क्योंकि मुझे चिल्ला बनाना था। तो नॉन स्टिक तावा में ईज़िली हो जाता है, इसलिए मैं ईज़िली, और जो हम लोगों ने बैटर बना के रखा था उसको हम इस पर डाल देंगे। कोई पानी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये इसी तरीके से बन जाता है एकदम ईजी और ईज़िली निकल जाता है। आपको हल्का सा ऑयल लगाना है, घिसना है इस पर ताई पे, और इस तरीके का बना लेना है आपको चिल्ला, और इसमें डाल देना है बालू की जो हम लोगों ने फिलिंग बनाई थी वो फिलिंग। तो इस तरीके से हमारा झटपट डोसा रेडी हो जाता है। टेस्ट एकदम बेस्ट आता है, खा के बना के ट्राई कीजिए, उसके बाद बताइएगा कि आपको ये डोसा कैसा लगा। बिल्कुल शादी पार्टी वाला डोसा लगता है खाने में। बच्चे तो इतना पसंद किए थे इसको कि लास्ट में हमें <laughs> बोलना पड़ा कि डोसा ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल भी कुछ भी नहीं बचा है। तो ये हमारा डोसा जो है वो रेडी हो चुका है। अब हम इसे करते हैं सर्व और देखते हैं कि लोगों की क्या रिस्पॉन्स होती है। तो ये चटनी और ये डोसा, चलिए माँ को खिलाते हैं और उनसे जाते। माँ ना चेहरा दिखाने से मना कर रही हैं, इसलिए माँ का चेहरा नहीं ले रही, बस पूछ ले रही हूँ कैसा बना है। <laughs> कैसा बना है माँ डोसा? नहीं बोलेंगी। आइए चाचा, खाने के लिए तो डोसा बनाए हैं।
तो माँ यहाँ कुछ भी नहीं बोलेगी क्योंकि माँ को वीडियो बनाना पसंद नहीं है बट मैं वीडियो बनाती हूँ, वो जानती है।
अस्सलाम वालेकुम। बैठिए ना थोड़ा सा।
तो मना नहीं करती है कि मत लो, मत बनाओ, बट नहीं, मत बनाओ, मत देखो। जैसे हमारे यहाँ चाचा जी भी आ गए थे मतलब मेरे चाचा ससुर तो मैंने उनसे भी पूछा कि आप डोसा खाएँगे तो उन्होंने कहा नहीं, मैं ये सब नहीं खाऊंगा। तो मैंने कहा ठीक है, आप बैठिए, मैं चाय बना देती हूँ आपके लिए, चाय पी के जाइए।
पानी मांग रहे।
चाय पी के जाइएगा। तो वो बैठ गए थे चाय पीने के लिए और मैं यहाँ पे उनके लिए चाय चढ़ा दी थी साइड में। जैसे मेरा डोसा एक प्लेट बनता है ना। तो मैं यहाँ पे चाचा के लिए चाय बनाने लगी थी और एक तरफ मेरा डोसा बन ही रहा था। तो मैंने कहा चाचा आप बैठिए, मैं तुरंत चाय बना के लाती हूँ। तो चाय मैं पहले से भी बना हुआ था, तो मैंने चाचा के लिए चाय बढ़ाया उसमें और चाचा को ले जाके दे दूँगी। उनको बहुत जल्दी थी, उन्होंने बोला बहुत जल्दी है तो जल्दी से ला के दे दो। तो मैंने उनको साथ में पानी या ट्रे में चाय रख के नहीं दिया, मैंने कहा फास्ट दे के आती हूँ, वरना वो चले जाएंगे, उनका अपना खुद का भी बहुत सारा काम रहता है। तो इस तरीके से शाम का हमारा टाइम ऐसे ही busy रहता है, किसी को चाय, किसी को पानी, किसी को नाश्ता, तो इस तरीके से हमारा टाइम busy रहता है, बट अच्छा भी लगता है। <laughs> उनको मालूम था कि मैं वीडियो बना रही हूँ।
आज फलक आ गई है तो मेरा वीडियो आराम से बन जाएगा ना फलक।
हाँ।
मेरा कैमरामैन भाग गया था इसलिए मैं सामने से वीडियो नहीं बना पा रही थी। और मेरा कैमरामैन फिर से आ गया है तो अब वीडियो मिलेगा। तब तक आप लोग डोसे की रेसिपी एंजॉय कीजिए।
तो अब मेरा कैमरामैन आ चुका है, मैंने जैसे आप लोग को बताया तो यहाँ पे एक डोसा बना रही थी फैज़ के लिए। फैज़ मतलब मेरे देवर जी, जिनको मैं बाबू बाबू दिन भर बोलती हूँ। तो उनको मैंने कहा कि ठीक है, आपके लिए प्याज वाला बना देती हूँ मतलब उसमें प्याज भी ऐड कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने उनके लिए प्याज ऐड करके डोसा बना दिया और उनको दे दिया। उनका वीडियो नहीं बना पाई और यहाँ पे कुछ फीलिंग बच गई थी जिसको मैंने आप लोग को बताया कि मैं थोड़ी ज़्यादा फीलिंग बनाई हूँ। तो इस तरीके से मैं फीलिंग को निकाल के इसमें बॉक्स में रख लूँगी और इस फीलिंग का कहाँ यूज़ करूँगी इसको देखने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। मतलब नेक्स्ट वीडियो का वेट करना पड़ेगा कि इस फीलिंग को मैं किस चीज़ के लिए बचा के रखी हूँ। मैं कभी भी कोई भी रेसिपी बनाती हूँ तो या तो बचा के चीज़ें रखती हूँ या तो जो चीज़ें अवेलेबल रहती है उससे बनाती हूँ या तो जो चीज़ें बनाती हूँ उसमें से कुछ चीज़ें बचा के दूसरी रेसिपी में यूज़ करती हूँ। तो कहाँ पे यूज़ होगा उसके लिए आप लोग को देखना पड़ेगा नेक्स्ट वीडियो। तो तब तक के लिए एंजॉय कीजिए डोसा। ये है मेरा डोसा जो मैंने अपने लिए प्लेट लगाई थी और आप लोग को दिखा रहा था, दिखा रही थी कि किस तरीके से मेरा डोसा बना था। फाइनली अब मुझे खाने को मिला सबको खिलाने के बाद। तो आपका जो फीडबैक है वो यही है कि कोई खाए और तारीफ़ कर दे कि सच में अच्छा बना है, या कोई देखे तो तारीफ़ कर दे कि हाँ सच में अच्छा बना है, तो ये आपका फीडबैक है। हर चीज़ का एक फीडबैक होता है। तो बहुत से लोग सोचते हैं कि हम खाने पकाने में अपना टाइम वेस्ट क्यों करें, ऐसा कुछ नहीं है। खाने पकाने में भी आप अपना टाइम वेस्ट कर सकती हैं, यूज़ कर सकती हैं, बट उसका फीडबैक मिलना चाहिए। और इसका फीडबैक ये है कि आपको तारीफ़ मिलनी चाहिए कि आपका जो आपने बनाया वो अच्छा बना। तो हमारा चाय नाश्ता ख़त्म हो चुका था, टाइम हो चुका था रात का, और मैं यहाँ पे रात में बना रही थी खाना। तो आज हमने जैसा बनाया कि जुम्मा का दिन है तो खाने में नॉनवेज बनेगा, तो मैंने प्याज फ्राई करा नॉनवेज के लिए। ये है इनाया, इसको तो बस मोबाइल चाहिए, मोबाइल जहाँ दिखेगा वहाँ इनाया दिख जाएगी इसलिए। और यहाँ पे इनाया को पूछ रही थी क्या कर रही हो, तो कह रही है मैं कुछ काम कर रही हूँ। मेरे दोनों बच्चों से आप पूछोगे ना क्या कर रहे हो तो काम काम कर रहे हैं बोलेंगे, और क्या काम कर रहे हैं वो आप लोग देख लीजिए। ये है इनका काम। ये अपना स्वेटर दिखा रही है क्योंकि आज ही इसके पापा ने इसके लिए न्यू जैकेट लाया है, ये जैकेट लाया है। ये इनाया क्या है ना, अपने चाचू को पापा बोलती है, तो पापा उसके लिए जैकेट लाए हैं और नीचे का स्टिकर भी नहीं निकाली है। बोली है पापा बोले हैं इसको रहने देना बेटा, इसलिए। और ये टोपी लगा के दिखा रही है बट जान नहीं पाई कहाँ से टोपी लगाना है, इसलिए इस तरीके की हरकत करती है। इनाया मेरी बहुत ज़्यादा बदमाश बच्ची है, मेरे बगल में बैठी है इसलिए मैं ऐसे बोल रही हूँ उसको कि ये मेरी बहुत ज़्यादा बदमाश बच्ची है, लेकिन मेरी बहुत अच्छी बच्ची है इनाया। तो आइए दिखाते हैं बाहर और भी लोग क्या क्या कर रहे हैं। तो इनाया यहाँ पे मोबाइल देख रही है। मेरी भांजी फलक जो आ गई है वो अभी यहाँ पढ़ाई कर रही है। ये वीडियो में आना पसंद नहीं करती है, पसंद करती है मतलब इसको क्या बोलते हैं, अच्छा नहीं लगता है। बोलती मामी मैं वीडियो बनाऊंगी ना, आप वीडियो में आइएगा। तो इस तरीके से फिर यहाँ पे बच्चे हैं खेल रहे हैं। ये भांजा है मेरा छोटा वाला भांजा, और ये फल अल्फ़ी है। अल्फ़ी दिन और माँ आराम से बैठ के टीवी देख रही है। उनको मतलब उर्दू चैनल देखना बहुत पसंद है, तो आराम से बैठ के उर्दू चैनल देख रही हैं अपना। और ये है मेरी बेटी अल्फिया, जो अपने भैया को पाके बहुत खुश है। उसका एक ही वर्ड है, भैया आ गया, भैया आ गया। <laughs> अभी भी ऐसी कर रही थी, भैया आ गया। बहुत खुश रहती है अपने भैया लोग के साथ। तो अल्लाह ताला ऐसे ही खुशी मेरे बच्चों की बनाए रखे। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।